रोज बोले जाने वाले अंग्रेजी के जरूरी शब्द जो काफी यूजफुल है, आज की इस वीडियो में जानेंगे इन सभी वर्ड्स का क्या यूज है, क्या एग्जांपल्स है, क्या ट्रिक्स है, क्या कॉन्सेप्ट है। चलिए समझते हैं। सबसे पहले on the spot. On the spot का मतलब होता है उसी जगह या मौके पर ही। दोनों सेंस में हम इसे यूज करते हैं, उसी जगह या मौके पर ही। इसका फॉर्मूला होगा subject verb object plus on the spot. Example, उन्होंने मौके पर ही उसे हॉस्पिटल ले गया। सेंटेंस होगा they took him to the hospital on the spot. Ravi ने मौके पर ही निर्णय लिया। Ravi made a decision on the spot. Ravi made a decision on the spot. Ravi ने मौके पर ही निर्णय लिया। तो ऐसे हम सेंटेंसेस बना सकते हैं कई सारे। To the point, to the point का मतलब होता है मुद्दे का या विषयानुकूल। दोनों सेंस में हम यूज करते हैं, दोनों एक ही चीज है। आप कैसे हम यूज करते हैं, अधिकतर हम लोग बोलते हैं मुद्दे का, तो मुद्दे का के लिए हम यूज करेंगे टू द पॉइंट। कैसे सेंटेंस में यूज करना है ये देखिए, subject verb object plus to the point होगा। अब मुद्दे पर आ जाओ, now come to the point. जब आप बातें करते हैं उसमें बोलते हैं आप मुद्दे पर आ जाओ, now come to the point. इसी बात से मैं हमेशा मुद्दे की बात करता हूँ, I always talk to the point. I always talk to the point, मैं हमेशा मुद्दे की बातें करता हूँ। इसी बात से है एनीमोर। एनीमोर का मतलब होता है और नहीं या फिर और ज्यादा नहीं, इस सेंस में हम यूज करते हैं। अब इसका क्या फॉर्मूला है, subject verb object plus anymore. Anymore को सेंटेंस के लास्ट में यूज करना है और ये तभी यूज किया जाता है जब आप कोई भी काम को और कंटिन्यू रखना नहीं चाहते हैं। जैसे कि आप बोलते हैं मैं इसे और नहीं बर्दाश्त कर सकता, सेंटेंस होगा I can not tolerate it any more. मतलब कि इस चीजों को मैं कंटिन्यू नहीं कर सकता, बर्दाश्त नहीं कर सकता, अब हुआ काफी है, मैं नहीं कर सकता अब। वो और नहीं खा सकता है, सेंटेंस होगा he can not eat any more. He can not eat any more, वो और नहीं खा सकता है। इस सेंस में हम यूज करते हैं एनी मोर को। ऐसे कई सारे सेंटेंस है जहां पर आप यूज कर सकते हैं एनी मोर को और नहीं के सेंस में, मतलब कि कंटिन्यू नहीं रखने के सेंस में। ऐसे एट फर्स्ट साइट, इसका मतलब होता है पहली नजर में। आप सेंटेंस में बोलते हैं ना subject verb plus at first sight. Example देखिए, पहली नजर में प्यार, तो बोलते हैं लव एट फर्स्ट साइट। इसी बात से मैंने पहली नजर में प्यार किया, I fell in love at first sight. यहाँ पर आप देख पाने कि फर्स्ट साइट का मतलब ये होता है पहली नजर में। इस बार से आप समझ सकते हैं गाइस।
Speak highly of, speak highly of का मतलब होता है तारीफ करना। जब आप किसी की तारीफ करते हैं उसमें आप बोलते हैं स्पीक हाईली ऑफ, और ये स्पीक आपके यहाँ पर वर्ब है जो कि आपके टेंस के अनुसार बदलेगा। आपका फॉर्मूला है subject plus helping verb plus speak highly of plus object होगा। एग्जाम्पल देखिएगा, वो आपकी तारीफ करता है, he speaks highly of you. वो मेरा तारीफ करता है, he speaks highly of me, इस पर से हम बोल सकते हैं। रवि तुम्हारा तारीफ कर रहा है, Ravi is speaking highly of you, Ravi is speaking highly of you, Ravi तुम्हारा तारीफ कर रहा है, तो Ravi is speaking highly of you इस पर से बनेगा। Most of the, most of the का मतलब होता है अधिकतर। सब आप बोलते हैं अधिकतर लड़के, अधिकतर छात्र, अधिकतर लोग, वहां पर आप बोलते हैं most of the people, most of the students, most of the boys, most of the girls, ऐसा आप बोलते हैं। Most of the plus noun होगा, वो नाउन आपका प्लुरल होगा और वर्ब भी आपका प्लुरल होगा और आपका ऑब्जेक्ट होगा। अधिकतर छात्र मेहनती होते हैं, most of the students are laborious. वहां अधिकतर लोग शराब पीते हैं, most of the people drink wine there. तो ऐसा आप सेंटेंसेस बना सकते हैं most of the की मदद से। डल एट, डल एट का मतलब होता है बहुत खराब, मतलब कि खराब से भी अधिक खराब, ऐसा आप समझ सकते हैं। अगर खराब है ऐसा बोल सकते हैं, बैड एट बोल सकते हैं, या फिर आप पुअर एट बोल सकते हैं, लेकिन बहुत खराब के लिए आप यूज करते हैं डल एट। जैसे कि subject is am are plus dull at, और इसके बाद अगर वर्ब आता है तो फोर्थ फॉर्म में आएगा, नहीं तो कोई ऑब्जेक्ट आएगा। एग्जाम्पल है, वो खाना पकाने में बहुत खराब है, सेंटेंस होगा he is dull at cooking food. इसी बार से रवि तैरने में बहुत खराब है, Ravi is dull at swimming, ऐसे हम सेंटेंसेस बना सकते हैं डल एट की मदद से। Was to be, was to be का मतलब होता है कि कोई काम किया जाना था, कोई काम किया जाना था, उस सेंस में हम यूज करते हैं was to be को। इसका फॉर्मूला होगा सबसे पहले ऑब्जेक्ट, वाज सिंगुलर ऑब्जेक्ट के साथ, वर प्लुरल ऑब्जेक्ट के साथ, plus to be plus verb का थर्ड फॉर्म होगा। सड़क बनाया जाना था, सेंटेंस सुनाते हैं the road was to be constructed. कपड़े खरीदा जाना था, the clothes were to be bought. ऐसे हमारे पास कई सारे सेंटेंसेस हैं जहां पर हम यूज कर सकते हैं was to be, कोई काम किया जाना था इस सेंस के लिए।
Fed up with, fed up with का मतलब होता है से तंग है या से तंग आ गया है। दोनों सेंस के लिए हम यूज करते हैं। Subject plus is am are plus fed up with plus object होगा। एग्जाम्पल है, मैं इस मोबाइल से तंग आ गया हूँ या मैं इस मोबाइल से तंग हूँ। सेंटेंस बनेगा I am fed up with this phone. I am fed up with this phone. मैं इस मोबाइल से तंग आ गया हूँ या तंग हूँ। सुमन अपनी समस्याओं से तंग आ गया है। Suman is fed up with his problems. तो सेंटेंसेस आप ऐसे बना सकते हैं जब आप किसी पर्सन से तंग आ चुके हैं या फिर किसी भी चीजों से तंग आ चुके हैं, उसके लिए आप बोलते हैं fed up with. Where else, where else का मतलब होता है और कहाँ। और कहाँ जब आप बोलते हैं तुम और कहाँ जाना चाहते हो, तुम और कहाँ पढ़ते हो, वे लोग और कहाँ खेलते हैं, इस पार्ट्स ऑफ वेयर एल्स का यूज करते हैं। इसका होगा where else plus helping verb plus subject plus main verb plus object plus question mark होगा। एग्जाम्पल है और कहाँ तुम रहना चाहते हो, where else do you want to live. इस बार से और कहाँ तुम जा रहे हो, where else are you going, where else are you going, और कहाँ तुम जा रहे हो, where else do you want to live, और कहाँ तुम रहना चाहते हो। ऐसे हम सेंटेंसेस में बना सकते हैं यूज करके where else. Would have had, would have had का मतलब होता है कोई चीज पास होता, अगर मैंने कोई काम किया होता सही से तो मेरे पास आज ये चीज होता। उस सेंस में आप यूज करते हैं would have had को। जैसे कि subject plus would have had plus object होगा। एग्जाम्पल है अगर मैं अच्छे से काम करता तो मेरे पास एक कार होता। सेंटेंस होगा if I worked well I would have had a car. मेरे पास आज एक बाइक होता, I would have had a bike today. तो हम ऐसे सेंटेंस बना सकते हैं। जो भी चीजें आपके पास होता, पास्ट में कोई ऐसा काम करते तो आपके पास ये चीजें होता, इस सेंस के लिए आप यूज करेंगे। To be plus verb का थर्ड फॉर्म जो बताएगा कि चाहूँगा कि ये किया जाए। इसका एग्जाम्पल होगा इस पर से कि मैं चाहूँगा कि आपको कुछ पैसे दी जाए, तो मैं चाहूँगा कि कुछ पैसे दी जाए, बल्कि मैं नहीं दूँगा, कोई और आपको देंगे, दी जाए, ऐसी बातें कर रहे हैं। तो सेंटेंस बनेगा I would like you to be given some money. I would like you, मैं चाहूँगा कि आपको to be given some money, कुछ पैसे दिया जाए। मैं चाहूँगा कि आपको अंग्रेजी सिखा, सिखाए या फिर आपको अंग्रेजी सिखाया जाए। तो सेंटेंस बनेगा I would like you to be taught English. I would like you to be taught English. मैं चाहूँगा कि आपको अंग्रेजी सिखाया जाए। इसी बार से है मेरे पास वेयर टू। वेयर टू का मतलब होता है जहाँ तक। आप ऐसे बोलते हैं जहाँ तक के लिए आप बोलते हैं एज फार एज, लेकिन उसके जगह पर आप यूज कर सकते हैं वेयर टू।
फॉर्मूला होगा सबसे पहले सेंटेंस आप बोल सकते हैं क्लॉज भी, फिर आपका लगेगा वेयर टू प्लस क्लॉज या फिर सेंटेंस बोल सकते हैं। लेकिन दो क्लॉज के बीच में आपका वे टू लगेगा। एग्जाम्पल देखिए, जहां तुम चाहो, जहां तक तुम चाहो उसे पूरा लिख लो। कोई चीज लिखने के लिए बात हो रही है कि जहां तक तुम चाहो उसे पूरा लिख लो। सेंटेंस होगा राइट इट कंप्लीटली, उसे पूरा लिख लो। वेयर डू यू विश या वेयर डू यू वांट, जहां तक तुम चाहो। यहाँ पर आप चाहे तो विश के जगह पर आप यहाँ पर वांट का भी यूज कर सकते हैं इस पर से। काम करो जहां तक तुम कर सको, वर्क काम करो, वेयर टू जहां तक यू कुड तुम कर सको। इसी प्रकार से है दैट्स व्हेन, दैट्स व्हेन का मतलब होता है उसी वक्त या उसी समय। तो इस बार से होगा दैट्स व्हेन प्लस सेंटेंस होगा। एग्जाम्पल है उसी वक्त तो मैं वहां जा रहा था, that's when I was going there. इसी बार से उसी समय तो रोहित उससे बात कर रहा था, that's when Rohit was talking to him. तो ऐसे हम कई सारे सेंटेंसेस बना सकते हैं दैट्स व्हेन की मदद से। So guys, thanks for watching, that's all for today.